पशुपति पारस और चिराग पासवान के बीच तीसरी युद्ध की शुरुआत हो गई, यानी कि चाचा वर्सेस भतीजा 3.0 की शुरुआत हो गई। नमस्कार, मैं प्रशांत और आप देख रहे हैं The HD News. बिल्कुल आपने सही सुना, चाचा वर्सेस भतीजा 3.0 की शुरुआत हो गई। मैं बात कर रहा हूं पशुपति पारस और चिराग पासवान की। उनके बीच अब तीसरे मुद्दे पर लड़ाई शुरू हो चुकी है। सबसे पहले मुद्दे की लड़ाई यानी कि चाचा वर्सेस भतीजा 1.0 जो था वो था पार्टी पर कब्जे की लड़ाई, जिसमें चिराग पासवान और पशुपति पारस दोनों में से किसी को कुछ भी हाथ नहीं लगा। यहाँ तक अगर देखा जाए तो एक बढ़त यहाँ पर पशुपति पारस को पार्टी के कार्यालय के रूप में मिला था, क्योंकि जिस पार्टी कार्यालय से लोजपा चला करता था उसी पार्टी कार्यालय से राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी चलने लगी, जिसके मुखिया थे पशुपति पारस। उसके बाद चुनाव आयोग ने पार्टी को दो भाग में बांट दिया, सभी जानते हैं। उसके बाद शुरू हुआ चाचा वर्सेस भतीजा 2.0। दूसरा जो लड़ाई था वो हाजीपुर सीट को लेकर था। हाजीपुर सीट के लिए पशुपति पारस और चिराग पासवान के बीच एक लंबा युद्ध चला। हालांकि इस लंबे युद्ध में भतीजे चिराग पासवान ने चाचा को बुरी तरीके से धूल चटा दी। धूल ऐसी चटाई कि चाचा को राष्ट्रीय राजनीति से ही बाहर कर दिया, यानी कि राष्ट्र स्तर के राजनीति में अब पशुपति पारस की कोई भी भूमिका नहीं है। उसके बाद चुनाव समाप्त हो गए। चुनाव समाप्त होने के बाद चाचा ने थोड़ी सी नरमी दिखाई। जिस भतीजे को वो अपना खून नहीं मानते थे उस भतीजे को उन्होंने अपना बड़ा बेटा कहकर संबोधित किया। लेकिन चिराग पासवान कहाँ मानने वाले थे। चिराग पासवान ठान के बैठे थे कि हिसाब तो एक एक गिन कर लिया जाएगा। पार्टी कार्यालय के ऊपर खेल शुरू हुआ। चिराग पासवान ने नीतीश कुमार से नजदीकी बढ़ाई और ये सबको इसलिए लगता रहा कि नीतीश कुमार और चिराग पासवान की नजदीकी इसलिए बढ़ रही है क्योंकि चिराग पासवान अब नीतीश कुमार को सीनियर मानने लगे हैं, उनके सामने घुटने टेकने लगे हैं राजनीतिक तौर पर। लेकिन यहाँ तो खेल कुछ और चल रहा था। चिराग पासवान के इशारे पर कहें या फिर ये कहें कि सरकार का ये फैसला था जिसमें पशुपति पारस की पार्टी यानी कि राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के कार्यालय को भवन निर्माण विभाग ने वापस ले लिया, उसका आवंटन रद्द कर दिया। इसका आवंटन रद्द होने के बाद तक तो सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, लेकिन जैसे ही ये खबर निकल कर आई कि उसी पार्टी कार्यालय को अब चिराग पासवान को आवंटित कर दिया गया है, क्योंकि एक दिन पहले चिराग पासवान नीतीश कुमार से मिलने भी गए थे, तो जैसे ही ये खबर निकल कर आई कि ये पार्टी कार्यालय चिराग पासवान को आवंटित कर दिया गया है, चाचा ने अपना नया खेल शुरू कर दिया। चाचा अब 3.0 की तरफ बढ़ने लगे, पहुंच गए हाई कोर्ट और हाई कोर्ट में उन्होंने अपील कर दी। अपील करते हुए अपनी दलील दी कि ये पार्टी कार्यालय पे हक मेरा है, क्योंकि इस पार्टी कार्यालय में जो पार्टी चलती थी वो दो भाग में बटी और एक भाग जो मेरा है वो इसमें रहा है और इसी में हमारी कार्य, हमारा कार्यालय चल रहा था। इसको लेकर पशुपति पारस की तरफ से कहा गया कि इस कार्यालय में हम लोग अपनी कार्यालय चला, अपना कार्यक्रम किया करते थे और, और 2023 में इसके रेनोवेशन के लिए भी हमने सरकार से अपील की थी। नतीजा ये हुआ कि रेनोवेशन तो हुआ नहीं किसी कीमत पर, हमारा आवंटन जो है वो रद्द कर दिया गया। जिसके बाद से ये मामला अब हाईकोर्ट में लंबित। अब देखने वाली बात है कि इस पूरे लड़ाई का परिणाम क्या निकलता है, क्योंकि पहली बार जो लड़ाई हुई उसमें चाचा पशुपति पारस को एक मामूली बढ़त मिली थी, दूसरी बार की लड़ाई में भतीजे ने पूरे तरीके से सुफरा साफ कर दिया और तीसरी बार की जो लड़ाई है वो इसलिए शुरू हुई है क्योंकि भतीजे ने पहले बार में जो कसर बाकी रह गया था चाचा के साथ वो वापस कर दिया। तो एक बार फिर से चाचा भतीजे की लड़ाई जो है वो बिहार में देखने को मिलेगी। आपको बता दें कि आगामी विधानसभा चुनाव है, विधानसभा चुनाव से पहले चाचा भतीजे की लड़ाई एक बार फिर से वोटर्स को कंफ्यूज करेगा कि किस तरफ जाना है। हालांकि पिछली बार चिराग पासवान एक तरफा चुनावी मैदान में उतरकर यह साबित कर दिए कि पासवान वोट बैंक सेफ है, चिराग पासवान के पास है, वो पारस की तरफ नहीं जा सकता क्योंकि पारस चुनावी मैदान में ही नहीं थे। अब विधानसभा चुनाव में इसका क्या परिणाम होगा ये हम सब जरूर देखेंगे। जुड़े रहिएगा The HD News के साथ। धन्यवाद।